हेलो एंड बेलकॉप तो विनीतास केचुन वांस अगेड आज मैं आपको एक बड़ा ही आसान सा रेसिपी बनाना सिखा रही हूँ यह भूली हुई डाल मसूर की डाल में हम बैंगन डाल करके बनाएंगे तो यह बड़ा ही स्वादिश है और यह आप रोटी पराथा के साथ भी खा सकते हैं सबजी की तरह यह फिर दाल जैसे चावल के साथ भी खा सकते हैं तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडियन्स चाहिए और यह कैसे बनता है जया ब्यंगन दाल यह जाई क्यार करना है फिर्वा गही इंग्रेडियन्स सब्कांती घी में गहीं है औरे हम तहरे फाशन पर देखते शास्ता कर दराया है कला बढ़ील मसूर की दाल आप कर दोतेरा हम पर यह प्षु है नमक, मिर्च, और बगरम मसाले का तड़का लगाएंगे तो चलिए सबसे पहले अब शुरू करते हैं ताल का बगार लगा के अब घी में मैंने जीरे का तड़का लगाया है अब यह गरम जीरा जब काल होजाएंगे तब इसमें प्याज डालेंगे अब ये जीरा जो है वो ऊटनी लगा है तो इसमें अब मैं ये कटा हुआ प्याज दाल दोंगे एक मीडियम कटा हुआ प्याज अब इसे थोड़ा भून लेंगे प्याज को अब इसमें हम पूटा हुआ अद्रग आदा चमच और पूटा हुआ लैसन जो है वो भी आदा चमच डाल देंगे और पांच मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे अब इसके बाद पिर हमें से इसमें टमाटर डाल करके थोड़ा भून लेंगे एक मीडियम कटा हुआ टमाटर मैंने डाला है अब इसे हम पांच मिनट के लिए बून लेंगे अब इसमें स्वादा नुसार नमक डाल देंगे नमक हमें वो दाल की हिसाब से ही डालना है आदा चम्मच हल्दी आदा चम्मच मिर्च मिर्च तीखा जितना चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकते हैं और एक चम्मच घनिया का पाउडर अब इसको हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे और इसमें कटे हुए बैंगन डाल देंगे मैंने एक बड़ा कटा हुआ बैंगन लिया है वैसी सब्जी को आप चाहे तो डाल को आप खड़ाई में भी बना सकते हैं क्योंकि मसूर की डाल को भिगव के रखो तो बहुत जल्दी पक जाता है और इसमें आप छोटे चोटे जो बैंगन होते हैं उनको भी हाफ कट करके और दाल में डाल के यूज कर सकते हैं मैं एक बड़ा बैंगन को काट करके ली हूँ तो अब मैं इसमें बैंगन डाल दूँगे अब इसमें मैंने बैंगन डाल दिया है और गैस को सिम करके इसको अच्छी तरह से थोड़ा भून लेंगे हलका कुछ देर इसे पकने देते ह तोड़ा मसाला भून जाए फिर इसमें हम दाल डालेंगे और उपर से गरम मसाला डालेंगे अब इसमें हम एक चमच गरम मसाला डाल देंगे और इसे वापस अच्छी तरह से मिला देंगे अब यह मसाला देखे आप भून गया है तेल थोड़ा छोड़ रहा है तो इसमें अब हम घी में बना रहे हूं आप चाहे तो इसे तेल में बना सकते हैं तो इसमें अब मैं डाल जो भीगो के रखा है वो डाल दूंगे अब इसमें मैंने जो मसूर का दाल भीगो के रखा था पहले से उसे इसमें डाल दिया है अब इस सब को मिक्स करके और कूकर को हम बंद करके इसमें दो सीटी लगा देंगे पहले सीटी आए तो उसको सिमपर कर दीजे और उसके बाद दूसरी सीटी आने का इंतजार कीजे उसके बाद उसे आप फूकर को बंद कर दीजे और आपका बैंगन वाला मसूर का दाल तैयार हो जाएगा तो ये बैंगन वाला मसूर का दाल तयार है गर्मा गरम अब इसे आप थोड़ा धनिया से गार्णिश कर लें और इसे गर्मा गरम सर्फ करें इसे आप रोटी पराटे के साथ भी खा सकते हैं और चावल के साथ भी खा सकते हैं अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें चलिए फिर मिलते हैं एक और दूसरी रेसिपी के साथ तब तक बाई बाई एंड थैंक यू फोर वाचिंग माई वीडियो अगर मेरा वीडियो